दोस्तों आज़ने आपको यह रिष्टा क्या कहलाता है में नक्ष नैतिक और गायत्री नैतिक का किर्दार निभाने वाले दोनों कालागार की रियल लाइफ स्टोरी के बारे में पताएंगे दोनों की मुलाकात कब और कैसे हुई और दोनों को प्यार कब हुआ आपको बता दे नक्ष नैतिक का किरदार रोहन महरा और गायतरी नैतिक का किरदार काची सिंग निभाया था दोनों रोहन और काची साथ में काम करते करते एक दूसरे के करीब आ गये थे उन्होंने साल 2016 में अपना रिलेशनशिप ओफिशियल किया था काची सिंग और रोहन महरा की यह रिष्टा क्या कहलाता है में तब मुलाकात हुई थी जब शो की कहानी में ली पाया था दोनोंने शो में कसन का रोल प्ले किया था शुरुआत में दोनों की बीश सिर्फ दोस्ती थी लेकिन दोस्ती प्यार में बदलती चली गई उनका रिलेशन की पारे में सैट पर सिर्थ हिना खान को ही जानकारी थी उस वक्त हिना खान शो में अक्षरा बहू का रोल प्ले कर रही थी रोहन मेरा जब बिग बॉस दस में जा रहे थे तो उनसे पूचा गया था कि क्या वह बिग बॉस के घर में अपने लिए प्यार की तलाश करेंगे तब रोहन मेरा ने कुबूल किया था कि वह काची सिंग के साथ रिलेशन्शिप में है और उस relation को लेकर एक दम किलियर है दोनों साथ में romantic तस्वीरे भी share करते थे लेकिन अब उनकी break up की खबरों ने fans को मायूस कर दिया है उन्हें यकीन ही नहीं हो रहा है कि TV के cute couples में से शामिल, काची और रोहन जो हमेशे Instagram पर cute तस्वीरे share करते थे अब साथ नहीं है, spot boy की एक report के मताबिक रोहन महरा और काची सिंग के बीच काफी बक्त से मुश्किले हो रही थी और अब उन्होंने आपसी सहमती से अपना रिष्टा खत्म कर लिया है तो दोस्तों आपको हमारी news कैसे लगी आप हमें कमेंट करके सरुभ बताएं